हेलो फ्रेंड्स आजे आपने थर्मल पावर प्लांट विशे अभ्यास करी सुँ जे पावर प्लांट मा कॉलसा नी हीट एनर्जी मा थी इलेक्रिकल एनर्जी मा रूपांदर करवा मा आवे तो आपने थर्मल पावर प्लांट कहिए छिए थर्मल पावर प्लांट मां सु हो है तो क्या पैला पाणी नू वराड मां रूपांदर करवा मां आवे बॉलर नी अंदर एब अल्टरनेटर जोडवामा आवे अने इलेक्रिसीटी उत्पन करवामा आवे छे तो मेंली आपड़े स्टीम जनरेट करिये छे अने आपड़ेसु कैसु स्टीम जनरेटिंग स्टेशन लेके स्टीम पावर स्टेशन पन कई सकाए तो आनी अंदर जोई ए तो मेंली आना छो भाग पड़े छे तो छो भाग नी अंदर काई रिते वह तो प्यल्लो जे भाग छे कॉल अने एस हैंडलिंग एरेंजमेंट का जैनी अंदर कॉल्सा नू अने एना कॉल्सा ना दहन पची एलेके एना बाड़ा पची यानी अंदर ती जे राक उत्पन थाए तो एनु हैंडलिंग करवामा आवे छे त्यार बाद आवसे स्टीम जनरेटिंग युनिट तो एनी अंदर तु त्यार बाद आवसे स्टीम जनरेटिंग युनिट मा आवे छे त्यार बाद आवसे स्टीम टर्बाइन तो स्टीम टर्बाइन नू हैंडलिंग करवामा आव तारवद ने, पांटमो फाद से फीड़ वाटर तो आपने बोयलर नी अंदर पान ले जिए छे तो आउसे फीड़ वाटर नी अंदर और त्यार बाद आउसे कुलिंग एरग्जमेंट, यह गरम होई एनने पाची ठंडी पाडी एनने पाची पाणी मा रूपांतर करी फरीतित एनो उप्योग करवा मा आवेचे तो आजे छो भाग छे एना वड़े आखो थर्मल पावर प्लांट समझी सकाई तो आपने आजे स्केमेटिक एरेंजमेंट ए लेके एक डायाग्राम उपरती एनने समझी सु तो प्यल्लो जे भाग छे तो कॉल स्टोरेज अनने कॉल हैंडलिंग यूनिट तो आपने जो एक पीक प्यल्ला जेरे कॉल स्टोरेज मां कॉलसानो संग्र करवामा आवे छे अनने कॉलसो क्या थी लावामा आवे तो भी खिन होय कॉलसानी त्यांथी ट्रांसपोर्टेशन फेसिलिटी वड़े ट्रांस्पोर्टेशन वड़े बाई रेल अथ्वा तो बाई रोड एनने कॉल स्टोरेज मा संग्रा करवा मा आवे छे पहला आपड़े रेल वाड़े कॉल सा ने लावा मा आवे अनने त्याने आपड़े कॉल स्टोरेज मा मुखवा मा आवे छे त्यार बत्सु थाए कि बी कोल स्टोरेज मा क्याम आपड़े संग्रह करो पड़े तो द्यार कोई कवार यह उधा बने कि बी को स्ट्राइक पड़ी गई अथ्वा तो ट्रक वाड़ा के ट्रांस्पोर्टेशन वाड़ा यह कि बीना आमें नहीं आई सक्किया कोई भी कारण सर होई सके वर्सादाय होई कुजरती कारण सर होई पर आबर कातो यह बने कोल सानी स्टोरेज पड़ी त्यां अगर कोल सो खान मा थी मढ़तो न थी हाल तो यहना अत्यार सोध्वानी प्रक्रिया चाल हुआ तो थोड़ा दिवस तो यहमा निकड़ी जाए तो आवी जे पड़ी हुआ तो यहां समय स्टोरेज वाडर कांसर होई आपड़ी जोड़ें तो आपर लगबग महिना जेहतलों स्टोरेज करवा महिना नुन जया पावर ब्लांट मा उप्युग तो यह कोलसा केटलों स्टोरेज मिनीमं होओ जो यह सूत है कि जारे भी आपड़े कालसो पड़े होए तो स्ट्राइक वकते अथवा तो जारे कॉल्सा नी स्वार्टेज पड़े त्यारे आपने यहां थी यूज करी सक्के तो पाव प्लांट बन थाए नहीं अवे जे कॉल स्ट्रेज मा जे कॉल्सो संगर था होए एनने आपने कॉल हेंडलिंग प्लांट मा करवा मा आवे नहीं जिनो-जिनो भुकको करवा मा आवे तो आपने घांगडा स्वरु पेज आक्खो दहन करी ये तो अनो पूरे-पूरु दहन था है हें इतले कैपूरे-पूरु चडगे नैहीं पूरे-पूरी energy आपने मड़े नहीं पावडर स्वरु करी दिये ये बंदे ने जोडे सर्गा ये तो पावडर जल्दी सडगी जाए अपनने खवो पड़े कभी पावडर भागो ये तो ये जड़पती सडगी जाए तो जड़पती सडगी जाए तो शुद्धा कभी एनू पूरे-पूरो उप्योग आपडे बोयलर नी अंदर करी सक्ये तो कॉल्सा ने पल्वराइज करवा मा पल्वराइज करो येटले ये भुक्को करेलो हो ये कॉल्सा ने आगड मुकलवा मा आवे कॉल एंडलिंग प्लांट मा थी कॉल्सा ने भुक्को करेलो जे कॉल्सो ओयने बोयलर मा अंदर नाखवा मा आवे छे बोयलर मा लई जवा माट फंदर पालवा आवेट फरी नांटर उतरर पर फढ़ने उत्वराने जरूर पढ़ेथे बोल्स सडगे यहां फीट एनरजी उत्पन ताए अवे आपड़े जो युके भी कॉलसान शडगाई है एकले यहनी अंदर ची जे हीट एनर्जी तो उत्पन था है पड़े यहनी जोड़े राख उत्पन था है यहने आपड़े एस कहीशू तो आज जे वदारानी एस रही एस तु करसे त्यां थी बार निकाडवी पर से तो एने आपड़े पची एस एंडरलिंग युनिट मा लई जैसू जे वदारानी एस निकड़े एने आपड़े एस एंडरलिंग युनिट मा लई जैसू एस एंडरलिंग प्लांट मा एनो प्रोसेस करवा मा आवे अने प्रोसेस करे बाद एने पची एस स्टोरेज प्लांट म मो कलवा मा आवे तेहां अगर मोट्टा मोट्टा खाडा करी ने एस ने स्टोरेज करवा मा आवे जए आ एस उत्पन्ध है यहने आपने सिमेंट अथवा तो इंटो नी बना वट मा कैवी जग्या आपने वापरी पन सक्किये छे तो आ जे युनिट तु यह आतु कॉल अन्न एस अंडलिंग युनिट आपो बोईलर मा आपने कॉलस अंदर नाकी जीदू कॉलसा नी हीट रही एनने आपने सडगाई ही एटलेएट उत्पन धाए एनने आपने शुकरीचू उप्योग कभी पानिने गरम करीचू तो बोईलर नी अंदर पाणि मुक्ली सु बराबर तो पाणि अंदर लावा माटे अपने एकॉनो माईजर नो उप्योग करीचू तो ईकॉनोमाईजर शुचे तो ये कि ऐसे टनकिका के फीड़ वाटर हिटर यहले कि दो में सबीकिक कि शीचेयर अजार को इसे मा लो कर्या होर टा से Ha ला, न गड़नों ही इसे आपनला वाम पनला था वा तो यह बहाला ád शेयर अचेयर बॉयलर ये स्टिम ने आपने सुपर हीटर मा मोकलवा मा आवे छे बराबर अवे आपने जो एक कोलसानो दहन था एले आमादी धुमाड़ा निकड़े एधुमाड़ा पणके वह एकदम गरम होए तो यहने आपने फ्लू गैसिस तरीके ओड़किये छे फ्लू गैसिस बराबन तो यह जे फ्लू गैसिस रहा एने आपने आरीते बार मुखली सु पहला एने आपने जवादेशू सुपर हीटर मा त्यार बात जवादेशू इकोनो माईजर मा त्यार बात जवादेशू एर प एर फ्रीटर अने चिमनी द्वारा बार जसे अवे जो येक जे आज ये बाग्रव के सुपर हिटर, एकोनोमाईजर अने एर फ्रीटर अने आप बोईलर मा जे पाई नू स्टीम मा रूपा अंदर था जो आखो जे बाग्रव अने स्टीम जनरेटिंग युनिट कहिए छिए तो अवे जो येक भी जे क्वालसान दं था युँआले स्टीम उत्पन था है एक स्टीम हसे ये आपने सुपर हिटर मा मो कलवा मा आऊसे सूपर हीटर नुकरी काहित मि इस सूच है नुऑ आज शूण सीप उद्पन टा선 तो ये वराड़ नी अंदर थोड़ा थोड़ा पाणी ना ड्रॉप्स रहि गया होए येवेट स्टीम होए थोड़ा थोड़ा पाणी ना भेजवाडी स्टीम उद्पन थंद। तो ए भेज जे दूर कर सब्सक्राइद कड़ाया, वंरस सबस्क्राइद आंडि ट्र Forschивает कर सब्सक्राइब अये एंदम ड्राय करी नाकसे एंगे एकदम ड्राय जे Superheat उत्पन थाये SuperStim जे उत्पन थाये के जे Steam एकदम वेट हसे एस्टीम ना आपड़े वालव वड़े टर्बाइन मा मुखलवा मा आउसे पीवर मी फिळ्वोटर पमप बैलर मी फ्लू ही पुलू गेसिज ज convention me पमप wir फ्लू गेसिज जोचे willy फुलàiण पाणी थोड़ू, पैलन्तीज थोड़ी warm water थही जैसे, पभी उंफाड़ू पाणी थाई जैसे, ज़िए रिवर नो एकदम ठंड़ू पाणी हो ये तो एना तुक करते उंफाड़ू करी देसे, तो इकोनो माईजर नू कारिया सूँ तो पाणी बोयलर मां मुकलवानू छे फीड वर्टर माटे नू काम कौन कर से तो इकोनो माईजर बराबर त्यार बात फ्लू गैसीस आगर जासे एर प्रीहिटर मां अब एर प्री इटर नू उप्योग सुछे तो अपड़े जो एक बोयलर नी अंदर कोलसो सडगावा मा आवाँ छे कोईपण वस्तु नू सडगावा मा आवे तो एमा एन पूर्तो ओक्सिजन नी जरूर पड़े अब एक बाहर नू वातावर नी हवा मड़े तो जे पूर्तो ओ सडगी जाए बाकी सुदा येनू पूर्तो दहन थाए नी ओक्सिजन नू सप्लाई ना मड़े तेयां सुदी कोई पन वस्तु सडगे नहीं तो अब कोलसा ने दहन करवा आपड़े जोई उसे कर जुना जमान आपड़े जोई हुए तो आमें के चूलो हुए अथ्वा तो कोलसा नी सगडी हुए तो एना आपड़े फूंक मारी मारी ने सडगा उता था तो ये फूंक मारी येले बाहर नी हवा एना उपर अड़े ये आमा ऑक्सिजन मड़े येले सडगी जाए अपर अपर एज रित और फरनेस नी अंदर बार्ती हवा फ्लो करवा मा आवे तो जेती सू तै कोलसा नू पूरे पूरू दहन थाए तो एनू कार्य कोण करसे तो एर प्री हीटर तो एर प्री हीटर नी आ गड़े एक पंखो लगावा मा उसे ये आपड़े कही सू फोर्स ड्राप्ट फेन आ फ तो थोड़ी गरम करसे यानि अंदर जो भेजवाड़ी हवा हुए चौमासा नी अंदर तो ये भेजवादर जाए नहीं तो अन्या अगड़ हवा बार आउसे नहीं गरम हवा आपने बोईलर मा मुखली सू इसले जड़पती कोलसा नू दहन था अंदर भेज जातो रहे त जड़पती सड़क से नहीं त्यार बाद या फ्लू गेसिस ने इंडियू से ड्राप फैन इंडियू से ड्राप फैन सू करते कभी एग्जोस्ट फैननू काम करते कभी आ दुमाड़ाना खैस या दी चिमनी मा मुकल से चिमनी सू असे तो एक मोट्टू टावर से बराबर तो एनी आजू बाजू एवा फिल्टर लगाएला आसे के एरेंजमेंट करेलू आसे के जेती जे दुमाड़ानी सासे थे थोड़ा फ्यूम्स हो एक थोड़ा रचकन उड़ता होए रचकन सू तसे एनी आजू बाजू च्वाटी जसे अने अनी अंदर फिल्टर मुकेला एना द्वारा सु चोखी अवा थाई ने एले के दुमाड़ा मां ती जे जैरी तत्व होए ये बदा बाद थाई जाए एना पच्छी आने वातावरण मां मुकलवा मां आवे जेती बाजू-बाजू मां कोई रहतू होए कदाच अथवा तो तो त्यांसी पसार साता काम कर साता लोकों ने ओक्सिजन मा अत्वा तो स्वास लेवमां तकलिपक पड़े नहीं बेरहाबर तो जे आक्खो आ युणिट रिव यने आपने कैसु रिफ्प foster अने आपने ल के इस तीम औरेट समी गेई पर हाहिट मां सु सुपर हीट्ट उने खिक हाई प्रेसर अने हाई ट्रबाइन ना पांख्या उपर फ्लो करवामा आवे तर्बाइन ना पांख्या उपर फ्लो करवामा आवे तेले के पांख्या गोड फर से, गोड फर से ले टर्बाइन नी साप्ट एनी सासे जोडेली हसे, टर्बाइन नी साप्ट जोडेली हुआ, एटले सु कर से शाप्ट पन जोडे फर से, लेके आज जे हीट एनर्जी रही, एनो अन्या मिकेनिकल एनर्जी नमा कनवर्जन थसे, बराबर अब जे mechanical energy मा conversion थाए बराबर यह नी जोड़े आपणे alternator जोड़ेल हुआ अल्टरनेटर जोड़ेल हुआ यहले alternator नुँ मुख्यकारी आशु तो mechanical energy नुँ electrical energy मा रुपांतर करवान तो यह अगर आपणे three-phase supply मर से alternator फर्षे अल्टरनेटर फर्षे यह electrical energy उत्पन्द होए यह पावर सप्लाई आपणे ट्रांस्पोमर मा जवा देवा मा आउसे त्यांसी ट्रांस्पोमर मा स्ट्याप अप करवा मा आउसे यह पावर सप्लाई ना ai TV ॥ा फाई आउसोलेटर स सरकित्सपोमर मा आए अल्टरनेटर फर्षे यह पावर सप्लाई १ावा मा आउसे ॥ाई लगावाम आवे खेटर दीची सब्ड तकालेटार आके हिर्प भुखेघर सेयल्स फिल्ड वाइडिंग खिनाइ पर मोकली कभी जे तुबहीट स्टीम हती कि जेती आपने टर्बाइन ना पाक्या प्ण को रोजन थासे नहीं तो लेको वेंट स्टीम हो जार कि भेजवाडी स्टीम हो तो 2 5 अत्या अगर सफ पाक्या बगडिं जानित तो पांका बदल वा पड़ए आपणी घटी जाए तो पांख्या ना बदलवा पड़े तो आपणी ओवरोल एफिशन्सी वच से बराबर तो अवे आज जो यह कभी इंहा स्टीम पांख्या उपर थी आगड़ जैसे ले एक्जोस्ट था से लेके बाहर निकर से यह श्कुल अशे गरम अशे तो जै एक्ज लगाना नून्हीं के सुषानदश भांटच से शुठा बालच और में करंद मते हिल्टा लिवकाई. यह तक स्वेड़ब्य भांटबम्डृ operated circulating water pump वड़े औने आपड़े feed water pump मा जवादेवामा आउसे आने पाच्छु feed water pump वडे feed water heater द्वार एकोनो मैजर मा थाई पाच्छु boiler मा लाववामा आउसे पाणी अवजु ये कभी आट condenser चे यानी अंदर पाणी ने ठंडू पाड़वामा आउसे तो यह cooling tower लगावमा आउसे आने river मा थी पाणी cooling tower मा जवादेवामा आउसे आने cooling tower मा थी circulating water pump वडे condenser मा थी पाणी circulate करवामा आउसे आ ठंडू पाणी हसे गरम पाणी साथे विनिमाई करसे लेके heat ने सोसीले हसे लेके यह जे exhaust steam हती यह मा थी heat दूर थाई जैसे पाणी नमा रुपांतर थासे steam नू पर अबर अने आज जे पाणी हसे पाच्छु circulating थाई पाच्छु cooling tower मा आई जैसे अने वदारानू पाणी ले हुए तो river मा थी आपने लाई सकीशु जो river मा पाणी ना होए कोई दिवखते तो cooling tower मा पाणी हसे तो एना वडे पन आपने थंडू पाणी सकीशु त्यार बाद जो एक तो कैस बई आब river नू पाणी चे एना आपने water treatment chamber मा लाई जवा मा उसे water treatment chamber मा पाणी फीड water pump मा ले जवा मा आउसे जारा आप steam नू पाणी मा रूपांतर था से एक लू पूर्तू नहीं हुए तो वदारानू पाणी क्या थी river मा थी water treatment chamber मा थी direct लेवा मा आउसे और इको नो माईजर मा था बोयलर मा जवा देवा मा आउसे तो overall आपने जो यू के प्य उच्पन था से एन्य एस enderling plant मा ले जवा मा आउसे त्यार बाद एन्य एस storage मा ले जवा मा आउसे पछे यू यूग्य निकाल करवा मा आउसे अथवा तो यू उप्योग करवा मा आउसे त्यार बाद बोयलर नी अंदर जी जी steam उचपन था ही बराब ये steam ने शूपर प्रोशेस थाई चले आपने इलेक्रिकल एनर्जी माड़ी तो अटला माटे आपने थर्मल पावर प्लांट तरीके ओड़किये छिये तो आजे आटलूज मित्रो वीडियो पसंद आवे होए तो लाइक कर जो सेर करो औने चैनल ने सब्सक्राइब करो और नवा वीडियो ना नोटिपिकेजन माटे बेल आइकोन पर क्लिक करो